paytm transaction से Phone number kaise nikale. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। कई बार आपके साथ भी ऐसा होता होगा कि आप किसी शॉप में जाके या फिर किसी ऑफिस या फिर सेंटर में जाकर paytm के थ्रू पेमेंट करते होंगे, क्यूआर कोड स्कैन करके सामने वाले को पेमेंट करते होंगे। ऐसे में वापस आकर आपको कुछ काम याद आता है जिसे आपने paytm के थ्रू पेमेंट किए है, उसे ज़रूरी बात करनी है तो आपको वापस फिर उस शॉप में जाना पड़ता होगा। इस सिचुएशन में आपको ऐसा करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप किसी भी paytm transaction से Phone number निकाल सकते हैं और उससे बात कर सकते हैं। Phone number निकालने के दो तरीके मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। इन दो तरीकों से आप इजीली किसी भी स्कैंड क्यूआर कोड से उसके ऑनर का Phone number पता कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है, सिंपल इस तरह से paytm ओपन करना है और यहाँ पर बैलेंस एंड हिस्ट्री ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद जो नेक्स्ट इंटरफेस ओपन होगा, यहाँ से आप अपने paytm वॉलेट और paytm वॉलेट से लिंक्ड बैंक अकाउंट का बैलेंस चेक कर सकते हैं और अपनी पेमेंट हिस्ट्री भी यहाँ से आप इजीली देख सकते हैं। जितने भी लोगों को आपने क्यूआर कोड के थ्रू या फिर Phone number के थ्रू पेमेंट की होगी उनकी पूरी हिस्ट्री आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब मान लीजिए इनमें से किसी का भी Phone number आपको पता करना है तो आपको उस हिस्ट्री पर क्लिक करना है, जिसके बाद उस ट्रांजैक्शन की पूरी डिटेल आपके सामने आ जाएगी। यहाँ पर यूपीआई आईडी के साथ आपको Phone number शो हो जाएगा। लेकिन दोस्तों बहुत से लोग यूपीआई आईडी किसी दूसरे नंबर से बनाते हैं, अपना Phone number UPI ID में ऐड नहीं करते हैं, इसलिए इस तरीके से आप सभी का Phone number नहीं निकाल सकते हैं। ऐसे में दोस्तों आपको क्या करना है, सिंपली दूसरा मेथड यूज़ करना है। आपको उस पर्टिकुलर पेमेंट हिस्ट्री को ओपन करना है जिसे फ़ोन करना चाहते हैं। इसके बाद पेमेंट डिटेल में बॉटम साइड में आपको व्यू पेमेंट लोकेशन ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही इस बिजनेस प्रोफाइल की लोकेशन आपके सामने आ जाएगी। तो गाइज यहाँ पर आपको थोड़ा ऊपर की तरफ स्लाइड करना है, जिसके बाद इस यूज़र का पूरा एड्रेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर आपको सी ऑल ऑप्शन पर क्लिक करना है, जिसके बाद इस अकाउंट का अबाउट पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर इस यूज़र का Phone number भी आपको शो हो जाएगा। इस तरह से गाइज आप किसी भी paytm transaction का Phone number इजीली पता लगा सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में किसी और जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।